यह आर्टिकल है The Mint का, cabinet approves 59,000 क्रोड रुपीज पोस्ट मैट्रिक स्कॉलर्शिप स्कीम फोर क्रोड SC स्टुदेंट्स ये एक और आर्टिकल है The New Union Express का, cabinet nod to 59,000 क्रोड रुपीज इन्वेस्मेंट इन पोस्ट मैट्रिक स्कॉलर्शिप स्कीम फोर SC स्टुदेंट्स आगे बढ़ने से पहले स्कीम को मैं आपको बताऊं ये जान लो पहली बात तो के 2011 सेंसर के हसाब से भारत में SC कॉमुनिटी के जो लोग हैं इनकी अबादी है 16.6% और अगर हम मान के चलें भारत की अबादी roughly around एक rough estimate आपके आगे चलिए 130 करोड के आसपास तो मतलब के आज के समय SC population एंडिया में 20 से लेकर 21 करोड के आसपास और जो ये 20-21 करोड की आबादी है इसका 50% आपको मिलेगा सिर्फ 4 states में ये बताया गया था 2011 के census में और यहाँ पर आप देखेंगे इस पर एक article भी है Times of India का 2003 का article है Half of India's Dalit population lives in just 4 states इसमें number 1 पे है उत्तर पदेश UP में मिलेगी आपको 20% आबादी schedule cast की उसके बाद second number पे है West Bengal 10% SE population फिर उसके बाद नीचे बिहार है rank 3 पर और उसके बाद है Tamil Nadu rank 4 पर और question यहाँ पे मैं आपसे ये पूछूँगा कि आपके हसाफ से देश का जो vulnerable section है जो women है SE, STS और even जो हमारे दिव्यांग आप आज के समय आप अगर देखें तो schedule cast जो population है देश का एक काफी बड़ा पार्ट है और यह population तहीं से grow भी कर रही है, last census नेम को यह बताया था कि जो schedule cast population है इसने जो decadal growth दिखाई थी 20.8% मगर problem यहाँ पर यह है कि इस vast आबादी को jobs के field में काफी issues आ रही है, काफी problems आ यहाँ पर आप देखेंगे आर्टिकल है इंदुस्टान टाइम्स का schedule cast among the worst sufferers of इंडिया's job problem, हाँ देखें उनको reservation मिलता है मगर problem यह है कि government jobs हर जगा अवेलेबल है नहीं, आज भी आप अगर देखें इंडिया में जो majority लोग हैं वो काम करते हैं private sector में, unorganized sector में, तो काफी disadvantage फिल करती हैं, इसका एक बड़ा reason यह है lack of proper education, यहाँ पर अगर देखोगे यह NSSO का job data है from 2011-12, यहाँ पर जो latest data यह हो जाता है कि SC community में unemployment rate सबसे जारा था among the other sections of society, तो इसलिए भारत सरकार ने finally एक बहुत ही बड़ा push दिया है PMS SC को, यह एक बहुत ही important scheme है, यह scheme काफ SC की full form है, post matrix scholarship for scheduled castes, और कौन सी ministry यहाँ पर involved होती है, यहाँ पर involved है ministry of social justice and empowerment, यहाँ पर इस वकरन्ट मिनिस्टर है as of December 2020 जो मैं record कर रहा हूँ, तावर चंद गलोट, और by the way इस ministry के जो minister है, यह hold करते हैं, एक cabinet rank as the member of the council of ministers, अब latest initiative में किया क्या जाएगा, देखो यह बड़ा सबसे सुन्दर बात यह है कि government proper financial support प्रवाइड करती है SC students को, यहाँ पर देखो कि लिखा हूँ एसके बारे में, जो यह scholarship है by the way, इस scholarship को कोई भी student जो 11 क्लास से उपर किसी क्लास में पढ़ रहा है, वो 12 में है, तो भी अनूल कर सकता है, 11 क्लास से वो अनूल कर सकता है, और पार में जो भी उसके education होनी है, उसको graduation करनी है, जो भी आगे उसको बढ़ाई करनी है, वहाँ पर सरकार उसको full tuition fees provide करेगी, देखो लिखा हूँ है आपर scholarship includes, full tuition fees, monthly maintenance, अलग से उसको allowance भी मिलेगा खर्चे के लिए, और by the way यह scheme actually बहुत लंबे समय चल रही है, इसकी शुरु भी पैसे डालता है, state भी पैसे डालती है, और इस तरीके से fund बनता है हर state में, और इससे कोछी ची जारी है कि SC community में, जो gross enrollment ratio है, यह improve हो, दो हजार दो तीन के आसपास, gross enrollment ratio था 6%, अब यह 2018 में बढ़के हो गया है, 23%, अब यहाँ पर question होगा कि, alright, तो यहाँ पर सरकार financial support provide करत क्या यहाँ पर corruption भी हो सकते हैं, यहाँ पर इनोंने यह openly बोला है, कि यह scheme यह run करेंगे on an online platform, इसके लिए आज के समय यह भी announce किया गया है, कि government एक state of the art IT platform बनाएगी, जिसमें students अराम से अन्रोल कर पाएं, और इस scheme का part बन पाएं, और यहाँ पर आप देखेंगे सारा data जो यहाँ पर यह भी लिखा हुआ है, कि जो भी verification करनी है, eligibility की, card status की, आधार की, यह सब हो जाएगी online, और fixed time schedule पर payment होगी, जो भी assistance मिलनी है students को, यह time पर deliver की जाएगी, और जो भी benefits है, उनको जो भी पैसा मिलना है, यह मिलेगा right in their bank accounts, और यहाँ पर हमको number दिख रहा है, 59,000 crore यह actually exact number है, 59,048 crore रुपीज, यह जो amount है, यह सरकार खर्चे की आने वाले 5 साल में on schedule cash student education, और इसमें रेको center का जो role होगा, जो center देगी पैसा, यह होगा 60% of the total amount, मतलब के 35,500 and 34 crore रुपीज, बाकी जो पैसा होगा, यह आएगा from states या फिर unit territories, इससे पहले आप अगर देख बढ़ा दिया है यहाँ पर, और इससे कोशिश यह की जाएगी, कि 4 crore, बहुत ही बड़ा number होता है, 4 crore, SC students को directly benefit हो in the next 5 years, अब यह question आपके वैंड में यह हो सकता है, कि अचानक सही announcement क्यो करी गई, well देखो, सरकार पे काफी pressure था है, इस issue को लेकर, already आप अगर देखो, तो क अचानक से जो funding है, यह बढ़ा दी गई है, और even जो opposition party है, primarily congress party, इन्होंने भी काफी हलोचना गरी थी सरकार की, इन्होंने यह का था, कि आज के समय जो SC और SC students हैं, इनकी education पर सरकार ध्यान नहीं दे रही, और इस वज़े से बहुत सारी जो scholarships हैं, यह cancel हो रही है, because of lack of funding, lack of central funding, तो government पे काफी pressure था इस चीज़ को लेकर, और family government ने यहाँ पे लिया है, एक massive step, अचा मैं एक बाद यहाँ पर add कर दूँ, कि सरकार यहाँ पर यह भी focus करेगी, कि जो poorest section है, of the SC community, उनको यह सब benefits मिले, यह भी काफी important factor है, यहाँ पर आप देखोगे, campaign to enroll the students from the poorest households in the higher education, priority will be given for reaching out to the poorest SC students from households having three or more deprivations, deprivations में लगते, poorest of the poor households, और households where one और both the parents are illiterate, students passing from state municipal local body schools, तो यह करना भी देखिए, काफी important है, और वैसे आप अगर यह ministry of social justice and empowerment की website पर जाओगे, तो वहाँ पर PMSC scheme पर एक cap भी है, कि यह scheme है, उनी families के लिए, जहाँ पर जो annual income है, यह धाई लाग रुप पर या उससे कम है, अब जो यह नया portal launch करेंगे, उसमें क्या यह नया cap introduce करेंगे या नहीं, वो देखना होगा, तो उस पर मैं confirmation यहाँ पर भी करूँगा नहीं, और finally आप मैट करना चाहूँगा, आप किसी वे exam की preparation कर रहे हैं, चाए UPSC, SSC, bank, any examination, आप prepare कर सकते हैं, with an academies, online courses, फायदा यह है, live class मिलेगी, आप question पूछ पाएंगे, और उसके अलावा, यह जो classes है, they are quality classes, यहाँ पर आपको जाना है platform पे, click on UPSC, CSC, या फिर any examination, get subscription, और यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं, plus या iconic course, जो भी iconic course है, चाहे UPSC का हो, या फिर किसी और course का हो, यहाँ पर आप मत कर देना, do not pay this price, use the code PD10, और आपको मिलेगा सीधा, almost 7000 rupees discount, so use code PD10 and save money.